तो आप सभी के लिए एक खुसकवरी है अभी HSSC ने तीन चार धमाके कियें लगातार जिन में रजल्ट निकाला है पेंडिंग रजल्ट जो बचा हुआ था किसी कांडवस कोट के अंदर टका हुआ था या किसी और कांडवस जिनका रजल्ट नहीं आपाया था जो EBPG है उन एक दम त्यार हो चुकी है अब कारण आप सभी को पता ही होगा क्या कारण है लेकिन आने वाड़े मैं कहता हूं आज एक तारिक हो गई आज या कल या परसों या दो तारिक या तीन तारिक को आपके सामने एक दम त्यार हो जाईए पड़ाई के लिए मैं आपको बता देता हूं यह जो रजल्ट जारी किये गए है यह पोस्ट है अपने सब इंस्पेक्टर की फुड सप्लाई में इसका रजल्ट जारी हुआ यह पेंडिंग बच्चा हुआ था इसके लावा मैं और बात कर वह रजल्ट यहां पर आप देख सकते हो वाइड लाइस संचुरी जो फोरेस्ट गार्ड है इसके अंदर बात करें तो जो इबी पीजी का जो पेंडिंग रजल्ट था वह जारी कर दिया गया है इसके लावा और कौन कौन से हैं इसके लावा देखिए यहां पर भी अपन अब बहुत ही जल्द का मतलब की आने वाली आप मान के चलो आज एक तारीक है कल दो है परसौं तीन है इन करें दिन॓ं में आपको एक्जाम डेट भी देखने को मिल सकती है अगर इन तीन दिनों में नहीं आती तो आने वाड़े दस तारिक तक तो पकी मानी आप पेपर है वो दिसंबर के लास्ट या जनवरी में तो पका है आपका सेलेक्शन कोई नहीं रोग सकता और इसके लिए मैं आपको बता दूँ अपने यापे स्पेसल बेंच भी चला रहे हैं पांस तारिक को बेंच शुरू हो रहा है इसके अधिक जानकरी के लिए आप कॉल कर सकते हो डवलेट जीरो थ्री एट टू एट और ट्रीपल जीरो यह मुवाइल नंबर रहेगा इस नंबर पर आप है कॉंटेट करके पूछ सकते हो कि जी कितने में कैसे क्या पढ़ाओग और क्या बेंच है ठीक है तो धन्यवाद यही जानकरी आपको देने थी गुड़ बेंच है